आप सभी का हमारे आज के नए सेशन में आज की क्लास में हम कवर करेंगे इंडिया इयर बुक का अपना सेकेंड चाप्टर लेसेन नंबर टू इंडिया लांड आंड पीपल यानि की भारत के बारे में एक ओव व्यू है इस पर्टिकुलर चाप्टर में कि इंडिया क्या है यहां की जोग्रिफी कैसी है यहां के लोग कैसे हैं तो इस बारे में यह चाप्टर है यह चाप्टर जादा तर अगर आप देखेंगे तो इंडिया इयर बुक में हमेशा सबसे पहले नंबर पर हुआ करता था लेकिन इस बार फर्स चाप्टर बदल गया है इस बार जो फ तो बिलकुल सही बात है यह छाप्टर लगभग 95% सेम ही रहता है ठेख हैं हमेशा हर इंडिया यह बुक में आपको यह सेम ही content मिलेगा लेकिन क्या होते हैं कि बुक में कुछ पॉलिसी होती है कॉब्स की कुछ इनिशीयटिब होते हैं जो आप इन्डिया एर्बुक का पिछला वीडियो लास्ट जो है देख लीजेगा हमारे यूट्यूब चैनल पर उसकी प्लेलिस्ट बनी हुई है you can watch it and you can use my code top 10 to get an academy plus subscription an academy के subscription के लिए आप ये code use कर सकते हैं top 10 because top 10 will give you maximum discount in an academy you know subscription अभी 50% off चल रहा है guys और आप इस चीज़ का पूरा फायदा उठाएं because 50% discount एक अच्छा discount है और मैं यहां देख सकती हूँ कि कितने दिन में खतम होगा इंडिया ये कोशिशन है तो विदिन वीख हम कोशिश करेंगे एक दो हफते में तो होई जायागा अगर हम दो lessons daily कर पाएं तो जल्दी हो जायागा ठीक है और spectrum को हमने लीव नहीं किया है spectrum हम लोग करेंगे कवर ऐसा मत सोचे कि हमने spectrum को लीव किया है ठीक है डोंट वरी ऐसा कुछ भी नहीं है spectrum जो है हम पढ़ेंगे लेकिन इसलिए उसको भी हमने तो जब तक यह लगता है कि आपका सपोर्ट है और इस पर्टिकुलर चीज को आप जो है पसंद कर रहे हो तो फिर यह उतनी जल्द जल्दी होता चला जाएगा तो आइल बी जस्ट डूइंग अकॉर्डिंग तो यह रिस्पॉंस ठीक है इस आप कितना रिस्पॉंस देते हो है ना हर एक वीडियो पर हर एक लेक्ट्चुर पर तो नाव कमिंग तो टॉपिक सबसे पहले जो हमारा आज का टॉपिक है इंडिया आट ब्रेटिस सिविलाइजेशन में से एक है यह वो देश है जहां पर बहुत सारे अलग-अलग कल्चर आपस में मिल करके साथ में उनका मिक्षर देखने को मिलता है तो इसका जो कल्चर है और इसकी जो सामाजिक और आर्थिक स्थिती है उसे अगर आप देखें तो उस पर ब और भारत की आर्थिक स्थिती पर भी बहुत ज़्यादा असर पड़ा है तो अगर हम भारत को देखें तो इसका जो एरिया है 3287263 स्क्वार किलो मिटर का एरिया है और यह जो है अगर देखें तो उपर नौर्थ में स्नो कैब्ड हिमालिया से घिरा हुआ है बर्फ जो है जमी हुई है हिमालियास पर और वहां से होते हुए कोस्टल विलेजेज आपको आते हैं और फिर साउथ में आप जाते हैं तो एक आपको यूनो एरिया मिलता है बड़ाक सा कोस्टल एरिया मिलता है पूरा साउथ इंडिया कोस्टल एरिया है है ना कोस्ट देखेरा हुआ ह और humid tropical forest आपको मिलते हैं southwest coast पर आपको fertile ब्रह्मपुत्रा वेली भी मिलती है आपको desert भी मिलते है वेस्ट में और ये 7th largest country है दुनिया की second है population के मामले में सबसे ज़्यादा है चाइना में population चाइना के बाद है इंडिया में great हिमालिया नौर्थ में है और उसके बाद फिर ये जो stretch करता है southward at the Tropic of Cancer and इसके बाद इंडिया नोशन जो है हमारा इंडिया नोशन इंडिया के नीचे पे और बेंगॉल एक तरफ दूसरी तरफ है इंडिया के माप को दिखाने की कोशिश कर रहे है अगर आप कभी geography and CRT पढ़ोगे तो आप देखोगे कि उसमें भी इसी तरीके से ना इंडिया को दिखाया जाता है कि इंडिया क्या है ठीक है इसके latitude longitude क्या है तो जो हमारा इंडिया का mainland है उसे अगर हम देखे तो latitude है 8.4 degrees 37.6 degree north, longitude 68.7 degree to 97.25 degree east, distance अगर north से south का आप देखेंगे तो लगभग 3214 km है between the extreme latitudes and about 2933 km east to west का distance आपका निकलता है extreme longitude के beach में अगर हम इसके land frontier को देखें तो ये 15,200 km का है the total length of the coastline जो coastline की total length है हमारे main length पर अगर आप देखेंगे और लक्षुदीप island अन्नमान निकोबार island की पूरी coastline को मिला लें तो ये लगभग 7,500 16.6 km की है so 7516.6 km की हमारी है coastline इसे हम 6 zones में divide करके देख सकते हैं इंडिया को आप North India, South India, East India, West India, Central India and North East zone में देख सकते हैं जिसमें 28 राज्य और 8 union territories हैं हमारे bordering countries जिनके साथ हमारी border लगती है वो है अफगानिस्तान, पाकिस्तान जो की North West में है चाइना, भूटान, नेपाल जो की North में है और फिर हमारा है म्यामार और बांगलादेश जो की हमारे East में है श्री लंका हमारे साथ जो है connected है एक छोटे से narrow channel से और ये जो separating channel है समुद्र में इसी को हम पाक स्ट्रेट कहते हैं और गल्फ आफ मननार भी कहते हैं तो यहां आप देख सकते हैं का इसकी हमारे जो physical features हैं उसमें कितनी जादा diversity है जो हमारा main land है इसमें भी चार हिससे आते ह पहला आता है आपका mountain zone दूसरा आता है plain area जो कि गंगा और इंडस नदी के fertile deposit से बना हुआ है फिर desert area आता है और फिर आता है southern peninsula जो हमारे हिमाल्याज है उसे अगर आप देखें तो इसमें तीन almost parallel ranges जाती हैं ठीके parallel ranges जाती हैं बहुत बड़े बड़े पठार हैं बहुत गहर गहरी खाई है वैलीज है और इसमें आप देख सकते हैं कश्मीर और कुर्लू वैलीज जो है काफी फर्टाइल है और काफी अच्छी सीनिक ब्यूटी भी है इसकी तो अगर आप देखेंगे कारा कोरम रेंज पीर पंजल रेंज जसकर रेंज लद्दाक रेंज यह सब आप पीक्स के बीच में से पासेज हैं पासेज को क्रॉस करके आप एक देश दूसरे देश की तरफ जा सकते हैं जैसे की जेलेपला है नाथूला है जो की मेन इंडो जिबर ट्रेड रूट बनता है थूदी चुम्बी वैली और नौर्थीस्ट में जो दार्जलिंग है दार्ज इन वाल्स की अगर हम बात करें तो यह एक्सेंड होते हैं ओवर डिस्टेंस ऑफ 2400 किलोमेटर इसका मतलब जो पहाड है उनकी जो उंचाई नीचाई अगर आप देखोगे तो उसमें बड़ी ही वेरी मतलब वो करता है 250 से 320 किलोमेटर तक की डेप्थ पर यह वेरी कर सकता है और इस्ट में अगर हम देखेंगे तो बिट्वीन इंडिया और मियामार और इंडिया और बांगलादेश जो हिल रेंजेज हैं वो थोड़ी सी लोवर है ठीक है इसमें गारो खासी जैनतिया नागा हिल्स जो हैं यह इस्ट वेस्ट रन कर रही हैं और यह एक चेन को जो पहाड़ों के नाम दिये गए हैं यह नाम वहां पर रहने वाले ट्राइबल ग्रुप के नाम पर ही पढ़ा है तो पहाड़ों को हम उसी नाम से जानते हैं जिस नाम से वहां के ट्राइबल ग्रुप उस पहाड़ पर निवास करते हैं अगर प्लेन एरिया की बात करें तो जो प्लेन्स हैं हमारे गंगा की और इंडस की अबाउट 2400 किलो मेटर लॉंग ये एरिया है आप जैसे की जानते हैं कि गंगा ब्रह्मपुत्रा और इंडस ये तीन हमारी सबसे इंपॉर्टेंट मेजर नदियां हैं इन्होंने नदर्ण प्लेन्स पर जो डिपॉजिट जमा किया है उसी से आज हमें नदर्ण प्लेन्स का इलाका देखने को मिलता है तो ये जो प्लेन एरिया है गंगा और इंडस का 2400 किलो मेटर लंबा है 242-320 किलो मेटर ब्रॉड है ठीक है और इसके अंतरगत जो ये पूरा इलाका बना हुआ है ये तीन नदियों के सिस्टम से बना है जैसे कि अभी मैंने आपको बताया इंडस गंगा और ब्रह्मु पुत्रा इन तीनों ही नदियों का एक इसमें आप कह सकते हो लाया गया जमावड़ा है ठीक है जो की जम गया है और नदर्ण प्लेन्स वहां से बने हैं तो हम देखते हैं कि यार वन आफ दी वर्ल् कहीं नहीं है सबसे जादा एलूवियल डिपॉजिट का ये किस्सा है एक बहुत बड़ा हिस्सा है और बहुत जादा पॉपुलेटेड एरिया भी है जहां पर अच्छी खासी बड़ी पॉपुलेशन हमें देखने को मिलती है अगर हम बात करें देजर्ट वीजन्स की तो जो ग्रेट डिजर्ट है वो हमारा एक्स्टेंड होता है फ्रॉम दी एज ऑफ दी रन ओफ कच्छ बेयोंड दा लूनी रिवर नॉर्थ वर्ड जो पूरा हमारा राजिस्थान और सिंद का इलाका है वो इसी से जो है होते हुए गुजरता है पूरा डिजर्ट एरिया है ल हमारा फैला हुआ है यहां पर टूरिज्म भी बहुत जादा है बिट्वीन दे ग्रेट एंड लिटल डिजर्ट यानि की जो बड़ी ग्रेट डिजर्ट है और लिटल डिजर्ट है ग्रेट डिजर्ट कहां है गुजरत के रन ओफ कच्छ के किनारे से लेकर के लूनी रिवर के आगे तक ठीक है और लिटल डिजर्ट कहां है लूनी रिवर पे है ठीक है योकी जैसलमेर और जोधभूर के बीच में है अब इन दोनों के बीच में हमारे ग्रेट लिटल डिजर्ट के बीच में एक बंजर जमीन है एक बैरन जोन है जिसके अंतरगत रॉकी लैंड है दिखता है तो यह कैसा ट्राइंगल है जो कि तीन तरफ से पानी से घिरा हुआ है तो कोई भी ऐसी जमीन एक ऐसा ट्राइंगुलर लांड मास जो तीन तरफ से पानी से घिरा हुआ हो उसे पेनेंसुला कहते हैं याने की प्रायद्वीप कहते हैं तो यह जो है हम देखते है यहां पर आप देखोगे कि ऊपर की तरफ प्लेंस ऑफ गंगा आ जाएंगे और इंडस आ जाएंगे मौंटेन हिल्स रेंजेस आ जाएंगे और इसमें आप देखेंगे अरावली हिल्स विंध्या सत्पुरा मैकल अजंता ये सारे हिल्स है जो कि नौर्थ की तरफ तरफ है इसन घाट दूसरी तरफ है तो इसन घाट की ऊचाई थोड़ी कम है केवल 610 मीटर है जबकि वेस्टर घाट की ऊचाई जादा है ये 915 से 1220 मीटर तक की हो सकती है तो आप देख सकते हैं कि ये काफी उंची होती है कहीं कहीं पर तो ये 2440 मीटर्स की उंचाई तक भी पहुँच जाता है क्या Western Ghats की बात हो रही है तो ये Western Ghats की खासियत है अब अगर हम लोग देखें तो Western Ghats और Arabian Sea के बीच में एक Narrow Coastal Strip है और Southern Point जो है इस प्लाटू का वहाँ पर नीलगिरी हिल्स है जहाँ पर Eastern और Western Ghats मिलते हैं और कैर्दमम हिल्स जो है वो आप देखेंगे कि वो एक Continuation है Western Ghats का ही तो इस तरीके से ये पहाड आगे बढ़ते रहते हैं अगर Geological Structure की बात करें तो ये जो Geological Region है Broadly Follow करता है Physical Features को जो की तीन Regents में बटा हुआ है हिमाल्यास का इलाका ठीक है और इसके सारे बांकी के पहाड इंडो गैंगेटिक प्लेन और South की हमारी Peninsular Shield तो प्रेजन जो Configuration है इंडिया का उसे अगर हम देखें तो वो Indian Plate और Euro Ocean Plate के टकराने से बचा बना है जैसा कि आप जानते हैं Plate Tectonic Theory क्या है कि हमारा यह जो पूरा लिठोसफेरिक प्लेट का एरिया है प्रिथवी के ऊपर प्रिथवी पर सारे जितने भी आप Continent देखते हो वो समय प्लेट का हिस्सा है ठीक है जैसे कि नास का प्लेट है eurasian Plate है इंडिो-Australian Plate तो यह सब अलग-अलग प्लेट है तो ли यह सारे कि सारे लिठोसफेरिक ti- advance एसथोनासफे़ मतलब उसट टो जितने की हमारी ये प्लेटस में टूटे हुए यह सब मुव कर रहे हैं क्यों कि अंदर से मैगम कि अपेलिंग ऑलरी है अब मैगम की अप professions मूव करते हैं तो कुछ प्लेट्स आपस में टकराते हैं और कुछ एक दूसरे से दूर भी जा सकते हैं तो आपस में टकराएं हैं युरेशिया के और इंडिया के प्लेट्स तो युरेशियन और इंडियन प्लेट्स के टकराने की वज़े से यंग फोल्ड माउंटेंस यानि की हिमाल्यास मंने हैं जो प्लेट का टकराव हैं उसी की चर्चा यहां की गई है इसी को हमगे टिक्तॉनिक भी कहते हैं तो यह कब टकराया था यह प्लूं प कर आ फंफ यॉर्ज अगो टकराया ह contained अब टकराया यह जो कोलीजन हुआ तो हमने देखा कि जो इंडियन प्लेट है वो नीचे धसने लगी क्योंकि इसकी डेंसिटी जाधा थी और इसी वज़े से हिमालियन माउंटेन की चेन इस दुनिया में बन गई इसके अलावा साउथ ऑफ दी हिमालियास में हम देखते हैं कि दे पहले यहां सिर्फ गढ़्धा हुआ करता था आज जो आप नदर्ण प्लेंस देख रहे हो यहां गढ़्धा था यह प्लेंस जो हैं यह यंगेस्ट हैं अपनी एज में बहुत ही फॉर्टाइल हैं इसमें अलूवियल डेपॉजिट हैं और हिमालिया से आती हुई नदियो नदियों के द्वारा और पेनेंसुलर रीजन से भी आती हुई नदियों के बहाव से बहुत सारा अलूवियल डेपॉजिट यहां पर जम गया है इस आर ग्रेट अलूवियल ट्राक्ट जो की हिमाल्यास को जो है सेप्रेट करती है इन दे नौर्थ फ्रॉम दे पेनेंसुल इन दे साउथ में जो पेनेंसुलर रीजन है एक ट्राइंगल के तरह है इन्वर्टेट ट्राइंगल है रिलेटिवली आप देखेंगे कि स्टेबल है यहां पर बहुत सारे पुराने पत्थर हैं क्योंकि यह पहले इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट का हिस्सा था और बाद मे जब इंडिया उस्ट्रेलिया से दूर हो करके अपनी नौर्थ वर्ट जर्नी शुरू करता है तब यहां पर बहुत सारे वॉलकेनों हुएं तो यहां पर आप देखते हैं कि गोंडवाना सूपर ग्रूप है इगनियसें मेटमॉर्फिक रॉक है डिकन ट्राप का फॉर्मे definite system है कि सारी निद्यया हैं हिमाली दिवर्स हैं टिकन टेशर है को स्टल विवर्स है हमारे पास रिवर्स है जोकि इनलैंड ड्रेन बएस्न में भी आती है तो अब हगर हम लोग हिमालीन डिवर्स की बात करें तो इसमें आप देखेंगे कि हिमालय के ऊपर जो स्नो रहती है ठीक है जो बर्फ जमी रहती है ये बर्फ पिघलती है और पिघल करके यही पानी पहाड़ों से उतरते हुए नदी का रूप ले लेता है तो ये जो हिमालियन रिवर्स हैं ये कैसे बनी है इनका ओरिजन कहां से हुआ है जैसे गंगोतरी से गंगा निकलती है यमुनोतरी से यमुना निकलती है तो भई ये निकलती वहां से ही क्यों है क्या है जो वहां से पानी बना रहा है क्या कोई magic है ऐसे नहीं है न कुछ तो हो तो रीजन ये है कि पहाड़ों पे जो बर्फ जमी हुई है वो धीरे धीरे पिखलती रहती है क्लाइमिट चेंज भी हो रहा है गर्मी बढ़ रही है ओपर से दूसरा सूर्य का जो एक तापमान है तो जाहिर सी बात है कि जब ये बर्फ पिखलेगी तो पानी के रूप में ब बहुत जादा हेवी रेनफॉल होती है जिसकी वज़े से और जादा पानी रिवर्स में भर जाता है तो फ्लड आने की संभावना बढ़ जाती है तो जो में हिमालियन डिवर्स है उसमें सबसे पहले है इंडस और दूसरी है गंगा फिर दूसरी है ब्रह्मपुत्रा और मे देगना जो है यह पूरा सिस्टम जो है यह प्रिंसिपल सब बेसिण है यह बेसिं का मतलब क्या है जो नदी जहां से होकर के गुजरती है उसको बेसिं कहते हैं उस ब्रिंसिपल सब-बेसिं हैं 2 All the भागी रथी और अलकननदा मेन इनके.ई औरी है यह जोईन हो जाती हैं दोनों नदियां कहां देव प्रयाग में और उसके बाद यह गंगा में परिवर्सित हो जाती हैं तो ब्रह्म पुत्र का और मेगना का जो सिस्टम है वो क्या है कि गंगा ब्रह्म पुत्र मेगना सिस्टम बताता है कि दोनों की जो है इनकी नदियों का अपना एक सब बेसिन है अपना पार्ट है ठीके भागी रथी से आता है और दूसरा अलग नंदा पर आता है और यह लोग देव प्रयाग में मिलते हैं यह नदियां मिलकर के गंगा बनाती हैं तो इस तरीके से हम देखते हैं कि फिर यह गंगा नदी उत्तरा खंद उत्तर प और यमुना के इलावा आप देखेंगे कि गंगा नदी की ट्रिब्यूटरीज है राम गंगा घागरा गंडक कोसी ठीक है और है महानंदा ठीक है सोन रिवर है ये सब जो है आपकी गंगा नदी की इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरीज है ठीक है इसके अलावा चंबल और ब ब्रहमपुतरा जो है वो बांगलादेश में मिल जाती है और कंटिन्यू होती है पदमा या गंगा के नाम से फिर जाने जाती है वहाँ पर जाने के बाद तो इस तरीके से यह नदीयों का पूरा फ्लो रहता है अब ब्रहमपुतरा तिबत से शुरू होती है तो इसकी स्टार कहते हैं उसके बाद फिर वो एक पासी घाट से यूटर्ण लेती है और जो देबांग और लोहित नदियां हैं उनके साथ मिल जाती है कमबाइन रिवर्स आगे आकर के असम से होते हुए फिर बांगला देश तक आती है और फिर जो है बांगला देश में जो है डाउन स्ट्रीम ऑफ धुबरी तक पहुंचती है उसे क्रॉस करती हुई प्रिंसिपल ट्रिब्यूटरी ब्रह्मो पुत्रा की अगर देखेंगे तो सुबंसरी है जीया भरेली है धनसरी है पुथी मरी है और पगलादिया है जी के मानस है बराक रिवर भी इंपॉर्टन है यह मेगना की हेड्स ट्रीम है हिल से शुरू होती है मनिपूर के पहाड़ों से और इसके अलाबा इसकी इंपॉर्टन ट्रिब्यूटरी देखते हैं मक्कू तरंग तुवई जीरी सोनई रुकनी कठाकल धलशेवरी धलेश्वरी लंगचिनी मंदुवा जतिंगा यह सारी इंपोर्टेंट नदियों की क्या हैं अब यहां पर यह सब चीजे पढ़ करके यह जरूर सोच रहे होंगे कि इतना हम कैसे याद रखेंगे हैं और अगर मैप के द्वारा इसको पढ़ा जाए तो और जल्दी यह याद हो जाएगा तो अल्रेडी इसकी मापिंग हम लोग कर चुके हैं हमारी NCRT क्लास में अगर आप जोग्रफी के एंसी आटी क्लास देखेंगे मेरी आप पुराने जो भी जोग्रफी के लेक्चर समलोग कवर कर चुके हैं उसमें आपको मिलेगा यह सारा कंटेन उसमें हमने ने कवर किया हुआ है अब इसको इतना मैप से कवर कर क तो इंडिया के मापिंग के उपर आप आ जाओ तो इस अलॉट अव सब्सक्राइब कर रहे हैं कि कौन-कौन-कौन-की बात कर रहे हैं अब आपको इन सभी नदियों को अपका ये होम वाक है कि खुद मैक रहे हैं और प्राक्टिस भी करनी है कि आप इन नदियों के सिस्टम को इसके फ्लो को बना सके की अगर आपको फाली मैक मिल जाए जाए तो आप उसको बना सको अब थोड़ा साूथ हिंडिया की रिवर्स की बात करें के तो डिपेन्र डिवर्स में आप देखो कि उतना ज्यादा फास्ट फ्लो नहीं है एक तो हिमालय जितने उचे पहाड से नदी आ नहीं रही है एक यह कारण है कोई स्नो की मेल्टिंग भी नहीं है और यह पूरे साल नहीं बहती है तो मैं यहां देख सकती हूं कि करेंट अफेर पढ़ने की जरुरत होती है बिलकुल करेंट अफेर के लिए एक आपका सवाल मैं देख सकते बूक पढ़ने के बाद भी पहले तो आप लोग इस वीडियो को लाइक करें जितने भी लोगों ने अभी तक लाइक नहीं किया है प्लीज इस वीडियो को लाइक करें गाईस काइंडी लाइक तब वीडियो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आपको करेंट अफेर्स पढ़ना पढ़ता है इंडिया इयर बुक क्या है आपके पूरे देश में जो भी चला पूरे साल का उसका एक ब्योरा देती है कि आप अपने देश को जानो और आपके देश में क्या नया अपडेट हुआ है उसक करेंट अफेरस तो अलग से आपको मंदली मागजीन क्या आती है ना करींट फैर की वह लेलो और आप जाने कहां ते बात करेंगे रिवरस अगर बारिश होगी तभी ये नदियों में पानी आएगा और बारिश नहीं होगी तो इन में पानी नहीं आएगा इन नदियों के अंतरकत अगर आप ध्यान से देखो तो ये पूरे साल नहीं बहती है इसमें जो मेजर रिवर्स है वो जेनरली इस्ट में जो है इन दे इस देफ़ लोग और फॉल इंटो दे बेजुए उसमें है गोदावरी और कृष्णा कावेरी महा नदी नर्मदा तापी ये सब नदियां है तो देखें इस फ्लॉइंग में तो महानदी तक है लेकिन नर्म और तापी जो सलोप मिल रहा है जो ग्रेडियन की तरफ होता है क्योंकि जब ये पहाडों से करती है आपके अरावली सत्फरोरा और अमर्कंटक रेंजर से जब ये राइज करती है तो ये नदियां जो है इनका पानी का स्ट्रीम का जो फ्लो है वो पूरा का पूरा वेस्ट की तरफ जाता है वो दावरी जो है इंदी सदर्ण पेननसुला यह सेकंड लार्जस्ट रिवर बेसिन है इसका और 10% एरिया इंडिया का यह कवर करता है तो गोदावरी एक बहुत बड़ी नदी है पोस्टल स्टीम्स की बात करें तो अगर हम वेस्ट कोस्ट को देखेंगे तो वेस्टन घार्ट में आप देखेंगे कि यह छोटी है लेंथ में और बहुत ही लिमिटेड कैच्मेंट एरिया है तो कैच्मेंट एरिया क्या होता है कैच्मेंट एरिया वो एरिया होता है जहां स नदी जो है पानी को कैच करती है जहां से नदी को वाटर मिलता है जहां से नदी को पानी की आपूर्ती होती है तो नदी जहां से पानी को कैच करती है जहां से नदी को पानी मिलता है वो नदी का कैचमेंट एरिया होता है तो ज्यादतर कोस्टल स्ट्रीम भी नॉन पेरीनिय है पेरीनियल का मतलब होता है जो पूरे साल बहती है अगर हम इनलांड ड्रेनेज की बात करें तो जो स्ट्रीम्स हैं इनलांड ड्रेनेज बेसिन की ऑफ वेस्टन राजिस्थान दे आर फ्यू आंड दे आर फार अपार ठीक है एक तो वह बहुत कम संख्या में हैं और दूसर इसका मतलब क्या है जादा तर यह इनलेंड ड्रेनेज सिस्टम की नदियां है वेस्टन राजिस्थान की यह बहुत जल्दी सूख जाती है जैसे कि लूनी रिवर माच्छू रिवर रूपेन रिवर सरस्वती रिवर बानस रिवर घगर रिवर इन नदियों में आप देख करें तो ड्रेनेज बेसिन का मतलब क्या है जिस जगह से नदि होते हुए गुजरती है वो इरिया जो कि नदी बहते हुए कवर करती है उसी को उस नदी का बेसिन कहते हैं, For example, मानलो कि यह एक area है, और इस area से, यहासे लेकर, यहां तक, गंगा नदी flow करती है, ठीक है, यह गंगा नदी है, यह flow करती है, ठीक है, तो, यह पूरा area, जहां से गंगा नदी हो करके, गुजरती है, वो गंगा नदी का बेसिन बन जायेगा that would be known as the basin of river Ganga तो drainage basin का मतलब होता है वो इलाका जिसे नदी बहाती है तो हमारे देश में जो इलाके जिसे नदी होकर के गुजरती है उसमें अगर हम देखें तो पूरी जो हमारी country है the entire country has been divided into 20 rivers basin पूरे देश में कितनी river basins है इंडिया के total 20 river basins है याद रहेगा very important how many basins are there in total 20 20 river basins जो है इसमें group of rivers है ठीक है जो की combinedly गूमती रहती है तो पूरी country में 20 river basins में हम इसको divide कर सकते हैं और अगर हम group of river basins को देखें तो इसमें से तो 12 major basins है और बांकी की 8 जो है वो composite river basins है इसका मतलब क्या हुआ 12 है major river basins जो बड़ी नदियों की बनी हुई है और 8 है जो छोटी छोटी नदियों को मिला जुला करके बनी हुई है composite character की है तो total 20 नदियों के basins है हमारे पास 20 में से जो 12 नदियों है वो major है और बांकी की जो 8 है वो composite है अब 12 major river basins कौन कौन से नदि बनाती है तो इंडस गंगा ब्रह्म पुत्रा मेगना गोदावरी कृष्णा कावेरी महानदी पेनार ब्रह्मनी बैतरिनी साबर्मती माही नर्मदा तापी ये सब का basins बहुत बड़ा है कितना है 20,000 स्क्वार किलो मेटर तक का होता है इतना बड़ा एरिया 20,000 स्क्वार किलो मेटर तक का जो एरिया है ये नदियां घेर लेती है वांकी आती है आपकी 8 composite river basin जो छोटी मोटी नदियों के साथ मिल करके जुड़ करके तयार होती है इसमें medium area cover होता है जो लगभग 2000 से 20,000 स्क्वार किलो मेटर का हो सकता है इसमें छोटी नदियों के इलाके आते हैं इसका जो है आप देखो तो इसको कई बार use भी किया जा सकता है planning और management के लिए कि भई नदी कहीं पर पानी किया पूर्ती करनी है खेतों के लिए पानी चाह में मौसम बहुत बदलता रहता है ठीक है आप देखोगे कि हम लोग जो है हर तरीके के अलग-अलग different climatic situations को देखते हैं तो जो climate है इंडिया का इसे अगर आप देखें तो इसे broadly आप डिसक्राइब कर सकते हैं as tropical monsoon type tropical क्यों है क्योंकि tropical इसी लिए है because we are very near to the tropics and a zero degree equator के हम क बाटता है तो यह इलाका जो आता है यह एक tropical zone में आ गया में जो मतलब इंडिया का पूरा mainland अगर आप देखोगे तो हम जो है equator के करीब है तो हम इसको tropical zone ही मानेंगे और monsoon है क्योंकि monsoon का बहुत प्रभाव है ठीके monsoon wind से आती हुई हवाएं और उसकी बारिश जो है भारत के उपर बहुत ज्यादा climatic situations को change करती है तो इंडिया के climate का नाम क्या है कि थंडा इलाका है गरम इलाका है क्या है यह tropical monsoon type of climate है और इंडिया का the Indian Meteorological Department IMD जो है वो कहता है कि भारत में चार official season है सर्दी का season जो January से February के बीच में रहता है प्री मॉन्सून या summer season जो बारिश आने से पहले की गर्मी है जैसे कि अभी चल रहा है तो मार्च एप्रिल और माई वाला महिना फिर आता है आपका साउथ वेस्ट मॉन्सून जून जुलाए अगस्ट सेप्टेंबर यह साउथ वेस्ट मॉन्सून का टाइम है जब में बा सब्सक्राइशन रहती है तो October, November, December में हलकी ठंडी और बहुत हलकी फुलकी सी बारिश हमें देखने को मिलती है तो यह climate and seasons है जो की चार ओफीशली हमारे देश में देखने को मिलते हैं अब यह मॉन्सून क्या है तो मॉन्सून जो है अगर आप ध्यान से समझें तो यह सिर घी रहोगा है आप जानते हो कि अधर और अरेबियन ओशन है अरेवियन सी है इदर इंडियन ओशन है टिके और इधर भे आफ़ बेंगॉल है है तो अगर इंडिया का टेंप्रेचर बहुत बढ़ जाएगा गर्मी का मौसम है और यहां का प्रेशर लो हो जाएगा क्योंकि जाहिर सी बात है कि अगर टेंप्रेचर बढ़ेगा तो प्रेशर लो होगा तो अगर low pressure हो जाएगा तो सभी हवाएं समुद्री हवाएं अरेबियन सी से इंडियन ओशन से बे ओफ बेंगॉल से इंडिया की main land की तरफ आने लगेंगी और ये सारी हवाएं अपने साथ खूब सारा moisture लाएंगी क्योंकि समुद्री लाके से आ रहे हैं पानी ले करके आ र आएगा तो समर की मौसम में क्योंकि भारत का temperature बढ़ जाता है और इंडिया की mainland का प्रेशरude लो हो जाता है तो विंड क्योंकि हमेशे high pressure से low pressure की तरफ इसी लिए मौन्सून आता है और इसी का उल्टा हमें सर्दी के मौसम में देखने को मिलता है जब भारत का टेंपरेचर घट जाता है प्रेशर हाइँ हो जाता है और हाइँ प्रेशर से विंड वापस जो है समुधरी एरिया की तरफ क्योंकि वहाँ लो प्रेशर है तो मूव करती है क्योंकि जो लांड होता है उसको ठंडा और गरम होने में ज्यादा टाइम नहीं लगता जबकि पानी को ठंडा और गरम होने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है ठीके पानी एक बार अगर ठंडा हो गया तो उसको दुबारा गरम करने में भी टाइम लगेगा एक बार गरम हो गया तो वापस इसे cool down होने में भी time लगेगा So water will take time इसका boiling point जादा होता है पानी का पर land कैसा नहीं है Land जो है जल्दी थंडा या जल्दी गरम हो जाता है जिसकी वज़े से temperature and pressure distributions change होते हैं और monsoon आता है तो जो southwest monsoon season है वो हमारा main rainy season है country का और इसको अगर हम देखे तो यह बहुत vary करता है from June to September यह काफी vary करता है June to September हाला कि यह generally माना जाता है कि चार महिनों की यह बारिश होती है ठीक है June से September में लेकिन actually specific जो period है कि बारिश कितने दिन तक होगी या कितने महिने तक होगी यह हर जगा place to place vary कर सकता है हर जगा same बारिश नहीं होती कहीं किसी जगा पर बहुत जादा बारिश हो सकती है कहीं बहुत कम बारिश हो सकती है तो यह depend करता है on the date of its onset and withdrawal कि वो कब आएगा और कब withdraw करेगा तो monsoon का set होना यानि monsoon का रुकना जो है वो कहां से शुरू होता है इसका शुरू होता है काम केरल की कोस्ट से तो यह जो है अपने आपको set कर रही है first June से first June से इसकी शुरुवात होगी फिर जो है पूरे June में यह आगे बढ़ती रहेगी और जुलाई तक में यह पूरा देश कवर कर लेगी इसमें less than 75 days का time लगता है western राजस्थान में and 120 days से भी जादा time लगता है south western region of the peninsula में इसका मतलब क्या है कि राजस्थान के side में यह जो बारिश है अगर यह जाएगी भी यह monsoon का movement होगा भी तो बहुत कम मतलब दो महिने भी बारिश ठीक से वहाँ नहीं होगी और अगर होगी भी तो कम होगी जबकि peninsular इंडिया में पारिश बहुत जादा होगी एक ही season में हम देखते हैं कि कई बार monsoon भी बिगड़ता रहता है कई बार time पे बारिश आ जाते कई बार नहीं आती अब आजकल आप देखो कि जो मौसम है वो कितने अजीब तरीके से बदलता है सर्दी का मौसम होता है तो उतनी जादा सर्दी नहीं होती है गर्मी का मौसम होता है तो उतनी भी जादा गर्मी नहीं होती है कभी गर्मी होती है तो बहुत extreme गर्मी होने रगती है कभी दूसरे factors पर dependent है वो सभी factors अगर aligned होंगे तो फिर मॉंसून ठीक से आएगा कभी एल नीनों हो जाता है कभी ला नीना हो जाता है तो कभी कोई और oscillation हो जाता है तो एक ही season के अंतरगत जो मॉंसून की rainfall है उसमें हम देखते हैं कि इसमें oscillate ये करती है between active spells associated with widespread rains over most part of the country and ये break होती है with little rainfall actively over the plains and heavy rains across the foothills of the Himalayas ठीके काफी heavy rains होती हैं Himalayas के foothills पर अगर हम based on data देखें तो 1971 से 2020 के बीच में इंडिया ने 868.6 mm, 868.6 mm rainfall देखा during the southwest monsoon season और इंडिया का जो monsoon है ये blow होता है southwest से during the warmest month of the year and वापस उल्टा reverse direction में जाता है blow होता है from northeast during the cooler month ये जो process है ये बहुत ज़्यादा rainfall लाता है इस region में जून से September के बीच में और इसे regard किया जाता है princely as the rainy season principle rainy season इसी को हम क्या कहते है principle rainy season यही मेन वर्षा का season होता है यही मेन वर्षा का मौसम होता है जो की हम देखते हैं तो वर्षा का मौसम कुछ इसी तरीके से होता है अगर हम cyclone की prevalence की बात करें तो जो tropical cyclones है आर originated over the warm motions of the world tropical cyclones जो है हमारे वो warm motion of the world यानि ट्रॉपिकल है ट्रॉपिकल का मतलब क्या हुआ कि भई ट्रॉपिकल एरिया पर है जीरो डिगरी के आसपास है तो कहीं कहीं पर क्या होता है कि मानलो की एक area है ठीके इसके आसपास खूब सारे आपने पेड़ लगाए हुए है ठी करेंगे temperature को down करेंगे अब मानलो की बीच में से किसी ने जंगलों को साफ कर दिया है तो यहां का temperature अत्यंत बढ़ जाएगा प्रेशर लो हो जाएगा और यह सारी के सारी हवाओं को अपनी तरफ एट्राक्ट करेगा क्योंकि low pressure zone बन जाएगा और तेजी से तूपानी होगा cyklon आचे चक्रवात आएगा और उस चक्रवात से बारिश भी आएगी जिसे हम साईकलोन के रिणफाल या फिर ऊर्ण ख से भरेंगे और भॉब सारे बादल और खूब सारा बाइन फॉल से लाते हैं बहुत सारी energy ocean से लाते हैं तो ऐसा coastal areas में होना बहुत possible है क्योंकि coastal area में जो है वो पानी से घीरा हुआ रहता है and east and west coast india के काफी ज्याधा prone है to the destructive tropical cyclone activities बहुत ज्यादा हमारे coastal areas पर especially odisha में हर साल आप देखोगे की चक्रवात आता है बाढ़ाती है तो अगर हम देखें तो सीजन को अगर हम देखें तो इस डेवलप्मेंट इस सीजन इन नेचर सीजनल नेचर में क्यों है क्योंकि साइकलोन कैसा डेवलप होगा कब आएगा यह सीजनल है ज्यादा तर जो ट्रॉपिकल ओशन बेसिंस होते है उसमें हम देखते हैं कि ज़्यादा frequency होती है formation की during the late summer to early autumn period तो यहां पर जो ट्रॉपिकल साइकलोंस होंगे वो ज़्यादा इसी time में आएंगे most tropical cyclones ocean basin से आते हैं और बहुत ज़्यादा summer के time में या early autumn के time में इसकी frequency होती है और जो tropical cyclones monsoon season में आते हैं वो ज़्यादा तर आप को जून के time में देखने को मिलेंगे जब monsoon खतम हो चुका है या monsoon वापस जा रहा है तो monsoon जब खतम होने लगता है तो कि बारिश जब खतम होने लगती है तब southwest monsoon के onset पर यूदो खतम होने पर हमें कुछ cyclones देखने को मिलते हैं भारत की अगर जय विवित्ता की बात करें तो उसमें कोई कमी नहीं है यहां का flora बहुत रिच है अगर आप देखें तो जो भी data है हमारे पास वो दिखाता है कि इंडिया 10th position पर है in the world and fourth in the Asia in the plant diversity पेड़ पौधों की बहुत ज़्यादा diversity है ठीक है from about 70% of geographical area surveyed so far over 46,000 species of plants have been described by Botanical Survey of India BSI Botanical Survey of India ने 46,000 जो जातियां है plants की उनके बारे में बताया है और जो vascular flora है which forms the conspicuous vegetation cover इसमें 15,000 species है जो अपने आप में काफी unique है इंडिया के अंदर आठ प्रकार के distinct floristic region है western हिमालियाज में अलग प्रकार के फूल है इस्टन हिमालियाज असम, इंडस प्लेन, गंगा प्लेन, डेकन, दमलबार and the undermans इन सभी इलाकों में अपनी एक flora की पेड़ पौधों की different एक variety है अगर आप western हिमालियन रीजिन में जाएंगे तो ये कश्मीर से कुमाओं hills तक जाता है इसमें हम देखते हैं कि ये temperate zone का इलाका है तो यहाँ पर बहुत जंगल है, चीर के पेड़ है, pine के पेड़ है, ठीके conifers है, broad-leaved temperate trees भी है और थोड़ा और उचाई पर जाएंगे त बहुत उचे, high levels के silver पर मिलेंगे, silver के birch मिलेंगे, junipers मिलेंगे, ये सब बहुत ही जादा उचाई पर पाए जाने वाले पेड़ हैं, अगर आप eastern हिमालियास के लाके में आएं, तो यहाँ आप से किम से eastward की तरफ आ रहे हैं, दार्जलिंग और केसियों के साथ, तो यहा पर बहुत जादा ग्रो होते हैं, हाला कि इनकी हाइट उतनी जादा नहीं होगी, जितनी western हिमालियास की है, अफ कोर्स, बट हाँ, यह भी काफी अच्छे पेड़ हैं, जो कि हमें मिलते हैं, ठीक है, यहाँ तक किसी को कोई doubts तो नहीं है, कोई questions, anything, if you want to ask anything, please let me know, हमें हंदा, अप का ब्रषन इनकी साथ, जितना, से टे हमें मिलते हैं, जो वी दो दो किर्मः को तो आई मुतों है, यह भी साथ whereुणी महीं होगी यहां मैं देख सकती हूं कि कुछ डाउट है जैसे कि एक अनिमेश का डाउट है कि इस बुक का पीडियेफ एविलेबल है येस पीडियेफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा और इंडिया ये बुक जो है आपको कम्प्लीट कर लेनी चाहिए विधिन टू वीक्स ठीक है मैं आप इसको पूरा कर सकते हो और मैं यहां पर देख सकती हूं कि कुछ-कुछ जो पॉपॉलेशन रिलेटेटर चेंजेज हैं उसके बारे में यूगाईज आरास्किंग बड़े को बुक्स में जो हमारे पास लिखा हुआ है उसके हिसाब सभी भी हम सेकेंड नंबर पे ह है ठीक है और दूसरा मैं देख सकती हूं कि कुछ और हमानीज जैसे काफी दिनों बाद जॉइन हुए है अभी तक मुझे लगता है लाइक्स में बहुत कमी है मुझे आप सभी के लाइक्स और सपोर्ट की काफी आपी शक्ता है गाईज इस आवश्यक्ता को समझें और ला कोड़ाज है तो देखिए जो इंडस प्लें डीजन है इस प्लें एरिया में आप पंजाब से वेस्टन राजिस्थान और नदर्न गुजरात तक आएंगे तो यहां पर आपको ड्राय हॉट जो है एरियास मिलेंगे और यहां पर एक नाचुरल वेजिटेशन है जो ड्राय और होट इलाके लिए सही रहती है गंगा प्लेंस का जो इलाका है यहां पर आपको एलूवियल प्लेंस मिलेंगे और दिस अंडर दा कल्टिवेशन ऑफ वीट शुगर केन और राइस डेकें में साउथ की तरफ आप देखेंगे पूरा यह टेबल लैंड है क्योंकि पूरा यह प्लाटू है ठीक है और इंडियन पेनिसूला का यह इलाका है यह बहुत सारी वेराइटी और बहुत सारा वेरियस यह नो वेजिटेशन है जिसे सपोर्ट करता है श्रब जंगल को और मिक्स्ट डेसीडियस फॉरेस्ट हमें यहां देखने को मिलते हैं मलाबा रीजन मे हम देखते हैं कि excessively humid belt of mountain है ठीक है humid belt of mountain country parallel to the west coast of the peninsula जो रीजन है यह प्रेडियूस करता है important commercial क्रॉप्स को जैसे की coconut को betel nut, pepper, coffee, tea, rubber, cashew ठीक है kaju के जो nuts होते हैं इन सब को यह जो है produce करता है इसके अलाबा अगर हम un-demand region की बात करें तो un-demand region abounds in evergreen, mangrove, beech and diluvial forests यहां पर हम देखते हैं कि अगर forest का आप destruction करते हैं owing to the destruction of forest for agricultural, industrial and urban development कई सारे जो Indian plants होते हैं उन्हें आज threat face करना पड़ता है extinction हो रहा है क्योंकि खेती के लिए हम जंगलों को काट रहे हैं तो 1336 plant species आज खत्रे की कगार पर हैं उनकी संख्या कम हो गई है वो vulnerable है या endangered है तो हमारा जो botanical survey of India है वो एक inventory लाया है of endangered plants in form of a publication titled red data book जैसे कि आपने देखा है कि IUCN की एक red data book list होती है जिसमें पूरा एक list दिया जाता है vulnerable species का, extinct species का, rare species का, endangered species का वैसा ही इंडिया के लिए भी BSI कर रही है अगर हम fornal resources की बात करें तो हमारी biological diversity बहुत अच्छी है पाउना भी हमारे पास बहुत है, flora का मतलब होता है पेड, पौधे, फूल, पत्तिया flora का मतलब होता है जीव जन्तु, जानवर, ठेके पशू, तो अब हमारे पास बहुत सारे अलग-अलग प्रकार की पशू है बायो जोग्रेफिकल लोकेशन और डाइवर्सिफाइड क्लाइमेट कंडिशन की वज़े से हमारी एको डाइवर्सिटी और जियो डाइवर्सिटी अच्छी है इतनी अच्छी डाइवर्सिटी और इतना अच्छा एको सस्टम है कि कई सारे अलग-अलग प्रकार के जो जेनेटिक्स हैं उनका मेक अप हमें यहां देखने को मिलता है तो according to the world bio geographical classification इंडिया को अगर हम देखें तो यह रिप्रेजेंट करता है टू अफ दो मेजर रिल्स पेलरेक्टिक अंड इंडो मलयन यह जो है मेजर रिल्स हैं ठीक है यह जो इंडिया करता है यह क्लासिफिकेशन को कि कंट्री में कितने प्रकार के बायो जोग्रेफिकल रीजिन्स हैं, तो ये बताता है कि पूरे टोटल दस हैं, कौन से दस हैं, पहला है ट्रांस हिमालिया, हिमालियन्स, इंडियन डिजर्ट, सेमी एरिड एरिया, वेस्टन घाट, डेकन पेनिंसुला, जैंगेटिक प्लेंस, नौर्थ इस्ट इंडिया, आ ट्रांस हिमालियाज मतलब ग्रेटर हिमालियाज, ठीक है, जो उचे वाले परवत हैं हमारे, तो आप देख रहे हैं कि ये सारे हिमालियन एरियाज में भी आप देखोगे, तो ग्रेटर हिमालियाज, मिडल हिमालियाज, लोर हिमालियाज, ठीक है, ऐसे हिमालियाज की भी अ मतलब अगर दुनिया में हम देखे लैंड एरिया तो लैंड जितनी है दुनिया में उसका केवल 2.4 परसेंट लैंड ही इंडिया के पास है जमीन कम है पर 7.50 परसेंट की स्पीसीज और एनिमल वायर वेराइटी है जो की हम इंडिया में होल्ड करते हैं हमारे पास ग्लोबल जो डाइवरसिटी है उसका 6.52 परसेंट है ठीक है मतलब आप मानों की 28 परसेंट जो हमारा कॉंट्रिवीशन है पूरी दुनिया में में इंटेनेंस करने का हमारी तरफ से है इंडिया के तरफ से इंडिया इस बन आफ दे कंट्रीज विद हाई मरीन बायो डाइवरसिटी आज वेल हमारे पास पानी में रहने वाले भी जीव जन्तु काफी है 20,444 स्पीसीज हैं हमारे पास जो की पानी में सागर में रहने वाले हैं तो किसी चीज की कोई हमारे पास ऐसी कमी नहीं है बेसाइट्स दीज 9,057 स्पीसीज फ्रेश वाटर के हैं जो की साफ पानी में रहने वाली मचलिया या पेड़ पौध है, 3939 स्पीसेज वो जीव हैं जो एस्चुरी में हैं, एस्चुरी याने की वो इलाका जहाँ पानी का साफ पानी जो ड़दी का साफ पानी है और समुद्र का जो खारा पानी है वो मिलता है, तो समुद्र के किनारे पर ऐसा एक मिक्ष बढ़ मैंगरूफ का इको सिस्टम जो डल्टा के इलाए की इलाके हो ते हैं वहां मभूफ 15747 स्पी और तो हम देखते हैं कि बहुत सारे ऐसे पेड़ पॉदे हैं और अगर हम मैं जाते हैं तो युकश्टे बाइयो स्फेयर रिजर्व्स हैं जो कि इंडिया के अंदर हैं जिसमें से सुन्दर बन बाइयो स्फेयर रिजर्व सबसे बड़ा है जिसमें लगभग 2,626 स्पीसीज रहते हैं ग्रेट निकोबार में 2,079 स्पीसीज नीलगेरी हिल्स में 1,875 स्पीसीज गल्फ अप मननार में 1,086 स्पीसीज गमानस में हमारे पास 846 स्पीसीज हैं पंचमडी में 795 स्पीसीज हैं अचरकमर अमरकंटक में 649 स्पीसीज हैं सिम्लिकपाल में 539 स्पीसीज हैं और नंदा देवी में 427 स्पीसीज हैं नेयोक्रेव में 262 स्पीसीज हैं आनिमल्स की जिन्हें रिपोर्ट किया गया है युनेस्को के द्वारा और ये 18 जो है ये प्रिलेम्स में पूछा जा सकता है, कि इन में से बताओ कौन सा, आपके 18 Biosphere Reserves में से एक है, according to UNESCO, they may ask you in the exam, so you must know, and out of 35 biodiversity hotspots, दुनिया के जितने biodiversity के hotspots हैं, उन 35 hotspots में से हमारे पास है, हिमाल्या, इंडो बर्मा, सुन्द लैंड, वेस्टन घार्ट, ये सब है, श्री लंका के साथ इंडिया का एक shared high degree endemism है, तो हम लोग हर चीज में काफी अच्छे हैं, अगर census की बात करें, तो census का जो data है, हर साल collect नहीं होता, तो एक process होता है census में कि आप सब लोगों को count करते हो, ठीके हर प्रकार के लोग, समाज में कैसे culture के हैं, क्या आर्थिक सिती है, ठीके पूरी country का एक particular time में क्या है, तो ये हर 10 साल में एक बार होता है, तो census 2011 का वो लिया गया था, it was the 15th census, 1872 से हम ये काम कर रहे हैं, और ये पंदरवा census था, जो की पहली बात बढ़िया तरीके से 1872 में कंड़क्ट हुआ था, और उसके ब मार्च को ये जो है, इसका शुरुवात हुई थी इसकी, और census 2021 का जो है, इसे कंड़क्ट किया गया था, दो फेजस में, तो इसमें एक हाउस लिस्टिंग हुई थी, हाउसिंग census, जो की April September 2020 में हुआ, और एक population enumeration हुआ था, during 9th to 28 February, तो 2021 में हमने देखा, एक revision round हुआ, ए तो COVID की वज़े से फिर ये पोस्पोन हो गया, further orders की वज़े से, तो अभी जो है, ये continue नहीं हो पाया था, लेकिन I hope बहुत जल्दी ये census हमारा, इसका round up complete होगा, लेकिन जितना data अब तक हमें मिला, उससे पता चलता है, कि इंडिया की population जो है, अभी काफी जादा है, 121.09 क् ठीक है, तो कैते ने सवा करोड भारती है, तो भी सवा करोड से भी जादा हो गए हैं, भारती है, 62.33 करोड मेल हैं, जबकि 58.76 करोड फीमेल हैं, so you can see कि मेल और फीमेल का जो रेशो है, अब वो थोड़ा सा ठीक हो गया है, आउट ओफ दिस 83.38 करोड, 68.9 परसेंट जो है हमारी रूरल एरिया में है population और रेस 37.71 करोड अबन एरियास में रहती है, यानि कि भारत के आज भी मैक्सिमम लोग गाउं में रहते हैं, तो with a population of 100 to 87 करोड 2001 में हम देखते हैं कि इनके अंदर एक डिकेडल ग्रोथ रेट हुई, मतलब हर 10 साल में एक ग्रोथ पड़ती जा रही है, तो 2001 से 2011 के बीच में हम देख रहें 17.7% की increase आई है population में, तो हम मानते हैं कि भाई हम जो है reach हो रहे हैं 1363.0 million से 2021 में projected है, कि 2036 में हमारी population 1522.3 million हो जाएगी, इंडिया में अगर हम देखें तो बहुत कम दुनिया का surface area है, केवल 2.4% ही दुनिया का surface area हमारे पास है, लेकिन अगर आप इसमें देखें तो population बहुत जादा रह रहे है, and area of 135.79 million square kilometer, yet it accounts for 17.3 percentage of the world population, इसका मतलब क्या है, कि 2% जमीन पर 17% लोग इस दुनिया के burden डाले हुए है, and that's why the land is so costly in India, इंडिया में जमीन जितनी costly है, जितनी महंगी है, उतना विदेशों में नहीं है, अगर population density की बात करें, तो it is an index of population concentration, अगर हम देखें, तो यह define किया गया है as the number of persons per square kilometer, ठीके, इसके हिसाब से देखें तो population density अगर इंडिया की देखें, तो 2011 में यह 382 per square kilometer थी with decadal growth rate of 17.7%, मतलब हर 10 साल में यह 17.7% बढ़ सकती है, बड़े शेहरों की बात करें, तो जहाँ जादा population इसमें बिहार है, most quickly populated है, population density 1106 per square kilometer area, followed by West Bengal, West Bengal में भी कोई कम नहीं है, 1028 इतना जादा आपका है, केरिला में 860 है, ठीके, in 2011 per square kilometer, इसके बाद छोटे राज्जियों में कम density में आपका आता है, you know, NCR ठीक है, डिली का एलिया का highest पर है भी, छोटे शेहर हैं लेकिन सबसे बड़ा area, सबसे जादा लोगों को cover कर रहा है, तो डिली में जो हम देखते हैं, तो भाई, population density जो डिली NCR की है, वो highest है, at 11,320 persons per square kilometer in 2011, और इसके बाद चंडीगड में भी काफी population है, 9,258 persons per square kilometer, तो area छोटा है, बहुत जादा है, अब लड़के लड़की की अगर बात करें, तो sex ratio, ये एक number में define किया जाता है, it is defined as the number of females per thousand males, तो ये एक important social indicator है, जिससे की आप ये measure कर सकते हैं, कि कितनी equality महिलाओं और पुरुशों को मिल रही है, तो sex ratio, 972 हुआ करता था, beginning of 20th century में, यानि 1901 में, फिर हमने देखा decline हुआ, 1941 में बहुत कम हुआ, 945 हो गया था, लेकिन अब ये काफी improve हुआ है, 2001 में ये 933 था, और 2011 में ये 943 पहुँच गया है, मतलब अगर 1000 पुरुश हैं, तो 943 महिलाएं हैं, अगर child sex ratio देखें, तो girls की जो, you know, number है, वो भी जो है बढ़ रहा है, 5000 boys is 0 to 6 years, तो अगर हम देखें, तो ये भी deteriorate हो रहा है, from 927 in 2001 to 919 in 2011, literacy की बात करें, तो एक इंसान, परसन, जो की 7 years या उससे उपर का है, और अगर कोई भी एक भाशा पढ़ लिख और समच सकता है, तो आप उसको literate बोलेंगे, तो census की हिसाब से हम देखें, कि भई कभी कभी ऐसा भी होता है, कि कोई इंसान, पर तो सकता है, लिख नहीं सकता, तो वो literate नहीं है, तो 1991 से पहले census of India, बच्चों को 5 साल से नीचे बच्चों को भी literate category में मान लेती थी, पर अब 2011 से ये देखा जा रहा है कि नहीं, 7 साल का आप age रखो, और 73.0% जो है, ये एक हमारे पास इंडिया की literacy का rate है, जिसमें से पुरुष 80.9% है, और 64.6% जो हैं female साती हैं, और increase हो रहा है, क्योंकि पहले ये 64.8% था 2001 में, बच अब ये 73.0% है, मतलब कोई भी एक भाशा लोग पढ़ लिख और समझ पाते हैं, maximum लोग, केरिला इसमें सबसे उपर है, 94.0% लोग है केरिला में जो पढ़ लिख सकते हैं, ठीक है, और female की बात करें तो इसमें उनकी संक्या भी अच्छी है, मेल 96.1% है, फीमेल 92.1% है, लक्ष्वदीप में भी काफी अच्छा है, 91.8% है, बिहार में अभी काफी कम है, 61.8% है, लिटरसी रेट जिसमें 71.2% पुरुष और फीमेल जो हैं, 51.5% है, लोएस्ट इन दी कंट्री, सबसे कम. इसके बाद हम देखें, अगर migration की, तो census में migration देखने को मिलता है, कई बार हम देखते हैं कि लोग कहां पर रह रह रहे हैं, place of last residence and place of birth, तो ज़्यादा तर आप देखोगे कि लोग जहां पर जिन्नोंने जन्म लिया है, वहां से वो migrate हो जाता है, तो last residence का method जो है, वो दिखाता है, कि migrant कहां से कहां move होते हैं, ठीके और currently कहां रह रहे हैं, उनका last residence कहां था, कहां से वो यहां आए हैं, और birth यह पता चल जाता है, कि भई लोग जो हैं, जो कि कहीं किसी जगा रह रहे हैं, वो उस जगा के नहीं हैं, ठीके वो वहां आके बसे हैं, तो about 455.8 million लोग जो हैं, उन्हें हम migrants मानते हैं, ठीके, क्योंकि वो अपने last residence से change हुए हैं, 141.9 million जो हैं, इन्हें माना जाता है, कि वो migrants हैं between the period 2001 to 2011, केवल 15.6% ही हैं, migrants के, जो कि इंटर state में हुए हैं, अपने ही राज्ये के अंदर, 64.9% migration जो है, 2001 से 2011 के बीच में, वो within the districts of integration हुआ है, अपने ही district में, और rest 35.1% जो migration है, वो इंटर district migrants में ही आ रहा है, इसके अलाव अगर fertility और mortality की बात करें, तो पहले क्या होता था कि बच्चे के जन्म लेते ही, बच्चा एक साल भी पूरा नहीं करता था, उसकी मृत्यों हो जाती थी, इसी को mortality rate कहते हैं, कि अगर 1000 बच्चों का जन्म हुआ, तो उन में से कितने बच्चे जिन्दा बचें, ठीके एक साल के अंदर, तो अब क्या है, यह mortality rate जो है हमारा कम हो रहा है, यानि कि कम बच्चों की मृत्यों हो रही है, which is good, और fertility की भी आगर हम बात करें, तो इसको भी इस तरीके से रखा जाता है, तो fertility rate है, total fertility rate, TFR, यह average number of children है, that would be born to a woman over her lifetime, कि मतलब एक महिला पूरे जिन्दगी में कितने बच्चों को पैदा करेगी, तो यह about 2.1 children per woman आ रहा है, और it is called replacement level fertility, तो यह पहले जो है 2.6 in 2008 था, 2.2 in 2018 था, और gradually यह जो है कम हो रहा है, so हम लोग जो है अचीव कर रहे है, the replacement level of fertility, यानि कि अब यह drop हो रहा है, which means the fertility rate is coming to 2.0, 2.2 से 2.0 के तरफ आ रहे हैं, और यह NFHS 5 की report दिखाती है, इसका मतलब पहले महिल आएं, जितने जादा बच्चों को जन्म देरती थी, उतना अब नहीं दे र बात करें, तो crude birth rate क्या है, यह दिखाता है कि total number of live births in a year divided by the total mid-year population and multiplied by 1000 to express it per 1000 population, तो CBR India का जो है, यह 19.7% आ गया है per 1000 population in 2019, तो यह काफी अच्छा है, ठीक है, इसमें अगर हम देखें हैं, तो जो crude death rate है, वो हम हमारी कम हुई है, mortality rate भी हम कह सकते हैं, इसको, जिसमें कि कितने बच्चों की मृत्य हो जाती है, इसको count किया जाता है, इसके लिए भी इसको पूरी mid-year population से divide करके 1000 से multiply किया जाता है, तो यह हम देखते हैं, 2019 में 6.0 per 1000 population थी, generally down from the 7.3 in 2009, तो 2009 से हम थोड़ा और कम हुए है, तो यह अच्छी बात है, इसका मतलब जादा बच्चों की मृत्यू नहीं हो रही है, infant mortality rate है कि भई जो infant बच्चे होते हैं, एक साल से भी कम आयू के, वो कितने जिन्दा बच रहे हैं, तो इंडिया में अच्छा reduce किया है हमने, और यह अच्छी बात है कि पहले हमारा infant mortality rate ज सकते हैं, तो यहां तक काफी चारी चीज़ें हमारी cover हो गई है, अब guys आज के लिए इतना ही, आज हमने काफी कुछ cover कर लिया, यहां पर आज की हमारी class cover होती है, हमने पूरा यह chapter अच्छे से cover किया है, word to word इसकी एक summarized version में आपको explanation मिल चुका है, and I hope कि आप जो है समझ पा after, but it's very important and it's worth it, ठीक है, बहुत जरूरी है यह, तो I hope guys you enjoyed the session, अब आज की class के कोई doubts हैं अगर, तो आप पूच सकते हैं, if there is anything you want to ask, जिन लोगों ने अब तक अगर इसे like नहीं किया है, तो आप लोग please this session को like करें, दूसरा guys, आप सभी को एक, मैं देख सकते हैं, आपका सव to my telegram channel, आप बस मेरा नाम सर्च करो, आरती मिश्रा अनकाडमी, ठीक है, आरती मिश्रा अनकाडमी, you need to search on telegram, आप इसे telegram पे सर्च कीजे, आरती मिश्रा अनकाडमी, ऐसा सर्च करते ही आपको telegram पे मेरा channel मिलेगा, spelling का ध्यान रखिए, double A and double E, ठीक है, ऐसा spelling का ध्यान रख सब्सक्राइब आपको बता दू कि हम लोग एक नई सीरीज स्पेशल क्लासेज के थू स्टार्ट करने वाले हैं ठीक है जिसमें की हम कुछ नए टॉपिक्स कवर करेंगे जी एस के और कुछ स्ट्राटजी के भी वीडियोस होंगे तो उसके लिए भी आपको जॉइन करना है मुझे और डेली स्पेशल क्लासेज का लिंक भी आपको टेलिग्राम से मिल जाएगा तो आज के लिए आप सब कुछ क्लियर है और यह सूपर हेट वो मैंने बात कर लिया है डोंट वरी हां तो गैज आप सभी के मैं कमेंट्स देख सकती हूं और कोई डाउट मुझे नजर नहीं आ रहे हैं तो दाट्स ग्रेट जो लोग अभी लेट से जॉइन हुए हैं देकिन वाच इन रिकॉर्डिंग आप लोग रिकॉर्डिंग में से देख करके कवर कर सकते हैं हमारे सेशन को ठीक है यहीं से अब हम लोग कर दो दो झाल झाल